Hello everyone, this is Jyoti here. आज के वीडियो में बात करेंगे रुचि सोया के बारे में। आजकल ये स्टॉक काफ़ी न्यूज़ में है, स्पेशली जब से इसका एफपीओ आया है। तो देखते हैं क्या चल रहा है इस स्टॉक में और इससे रिलेटेड दो पॉजिटिव न्यूज़ भी आ रही है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर इसके एफपीओ की बात करें तो ट्वेंटी फोर्थ मार्च को इसका एफपीओ आया था, जिसका प्राइस था सिक्स फिफ्टी का। काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था इस एफपीओ को और ये कंपनी लिस्ट हुई थी एट्थ ऑफ अप्रैल को एट फिफ्टी फाइव पे। लिस्टिंग के बाद भी इसमें अच्छी मूवमेंट देखने को मिली है और करेंटली ये स्टॉक नाइन थर्टी के आसपास ट्रेड कर रहा है। इस एफपीओ के थ्रू रुचि सोया ने 4300 करोड़ रुपीस रेज किए हैं, जिसमें से कंपनी ने 2925 करोड़ रुपीस लोन रिपेमेंट के लिए यूज़ किया है और बाकी का फंड कंपनी ने अपने वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स के लिए और अंदर कॉर्पोरेट पर्पसेस के लिए रखा हुआ है। अगर हम रुचि सोया कंपनी की बात करें तो जहां एक तरफ ये company totally loss making company थी, वहीं आज की डेट में ये एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बन चुकी है। 2019 में बाबा रामदेव ने इस कंपनी को 4350 करोड़ रुपीस में ख़रीदा था। तब बाबा रामदेव के पास इस कंपनी के 99% स्टेक थे, जो आज एफपीओ आने के बाद 81% रह गए हैं। अब इससे रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इस स्टॉक से रिलेटेड पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि अब ruchi soya completely debt free हो चुकी है। एफपीओ आने से पहले अपने डीआरएचपी में रुचि सोया ने लिखा था कि जो भी फंड कंपनी रेज करने वाली है एफपीओ के थ्रू 4300 करोड़ का, उसमें से 1950 करोड़ रुपीस का वो लोन रिपेमेंट करने वाली है। लेकिन फंड रेज होने के बाद जितना भी लोन था 2925 करोड़ का टोटल लोन कंपनी ने पेमेंट रिपेमेंट कर दिया है और अब कंपनी टोटली डेट फ्री हो चुकी है। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है, ये एक पॉजिटिव सेंटीमेंट दिखाता है कंपनी की तरफ से। तो ये पहला न्यूज़ है। दूसरी न्यूज़ है कि कंपनी का नाम बदलने की बात चल रही है। कंपनी का नाम रुचि सोया से पतंजलि फूड किया जा सकता है। इस नाम को अभी अप्रूवल नहीं मिला है, लेकिन ये अभी बात चल रही है। तो अगर ये नाम चेंज होता है तो ये भी एक पॉजिटिव सेंटीमेंट है, क्योंकि पतंजलि फूड, पतंजलि अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांड है, पब्लिक का पतंजलि पे एक ट्रस्ट है। तो अगर ये नेम चेंज होता है तो ये भी एक पॉजिटिव सेंटीमेंट होगा और ये एक अच्छी मूवमेंट दिखा सकता है स्टॉक में। तो अगर आपके पास ये स्टॉक है तो आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड, इसमें स्टे इन्वेस्टेड रह सकते हैं। और अगर आपके पास नहीं है और आप लेने का सोच रहे हैं तो आप बाई ऑन डिप्स कर सकते हैं। जैसे इसके प्राइजेस में थोड़ी मूवमेंट देखने को मिलती है, ये नीचे आता है तो आप इसे एक्यूमुलेट कर सकते हैं। तो ये दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी इससे रिलेटेड। तो I hope कि आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.